और तुम कालकी के अवतार हो और तुमने अखंडता भारत को खुदा ना करे अल्लाह ना करे पूरा करना है।
भारत के प्रधानमंत्री NarendraModi के बढ़े हुए सफेद दाढ़ी की चर्चा भारत के आम लोगों में तथा भारत की मीडिया में तो हो ही रहा है, लेकिन इस चर्चा से पाकिस्तान सहित अंतर्राष्ट्रीय मीडिया भी अछूता नहीं रहा है। भारत के मीडिया में और आम लोगों में क्या-क्या इस संबंध में कयास लगाए जा रहे हैं, इस पर चर्चा इस वीडियो ब्लॉग के अंतिम भाग में करेंगे, लेकिन उसके पहले सुनते हैं कि पाकिस्तान की मीडिया में इस संबंध में क्या कहा जा रहा है।
और ये और मजीद
तभी दाढ़ी रखी हुई उसने।
दाढ़ी लंबी तभी कर ली उसने।
एक्टिवेट हो। हाँ, ये इसके लिए बताया था मैंने कि ये दाढ़ी और सर के बाल जो नहीं काट रहा है ना, इसके एस्ट्रोलॉजर ने ये कहा ये हवन भी करो, ये पूजा करो, और ये दाढ़ी जो है ये ये गुरु से लेते हैं हम वैदिक एस्ट्रोलॉजी में।
हाँ। अच्छा, ये तो खबर दे दी आपने कि इसको किसी इसके गुरु ने कहा हुआ है।
और सफेद बाल होना
हाँ। नहीं, गुरु सितारा है। हाँ जी, हाँ जी।
जी, इसके बहुत इ, इ, इनका मैं आज आपको और ये मकबूल जान साहब, इनका जो मेन एस्ट्रोलॉजर है ना, वो इनके फाउंडर मेंबर्स में से एक आदमी है, उसका नाम है मुरली मनोहर जोशी,
जी जी। जी जी।
मुरली मनोहर।
जी जी जी
जो एस्ट्रोलॉजी का इनका सारा पूरा मंडप चलाता है। तो ये कहा है कि तुम पर इसके और इंडी जी इंडिया पर गुरु की और ये सैटर्न की शनि की जो युति है इसका बुरा इफेक्ट ना आए, इसलिए तुम नंबर वन हो और तुम कालकी के अवतार हो और तुमने अखंडता भारत को खुदा ना करे अल्लाह ना करे पूरा करना है, तो तुम ये दाढ़ी के बाल और ये सर के बाल ना काटो, जैसे एक होते ना ऋषि मुनि।
जी, मैं मिला उनसे।
आपने पाकिस्तान के मीडिया में भारत के प्रधानमंत्री NarendraModi के बढ़े हुए सफेद दाढ़ी के बारे में जो टिप्पणी सुने, उससे अंदाजा लगा लिया होगा कि पाकिस्तान के लोग, पाकिस्तानी मीडिया किस तरह भारत के प्रधानमंत्री के गतिविधियों पर ही नहीं बल्कि उनके रंग रूप पर भी नजर रखती है। प्रधानमंत्री बढ़े हुए दाढ़ी के बारे में पाकिस्तानी मीडिया में एक सनसनीखेज और चौंकाने वाली भविष्यवाणी की गई है। उनको कलिक अवतार से जोड़कर देखा गया है। आप लोगों को ज्ञात हुआ कि हमारे धर्म में चार युगों की बात कही गई है, जिसमें सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग है। अभी कलयुग चल रहा है। सभी युगों के अंत में ईश्वर का अवतार होता है। इस कलयुग के अंत में भी कलिक अवतार होना है और MODI को उसी कलिक अवतार से जोड़कर देखा गया है, जो अखंड भारत बनाने का सपना लेकर पैदा हुआ है। इसी तरह भारत के भी मीडिया में विभिन्न प्रकार के कयास लगाए जा रहे हैं। कुछ लोगों का यह कहना है कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए अपने नाई को नज़दीक नहीं आने देने के लिए वे दाढ़ी बढ़ाए हैं। कोई कहता है कि इस मुश्किल घड़ी से बाहर निकलने के लिए उन्होंने व्रत रखा है, इसलिए दाढ़ी बढ़ा रखे हैं। कुछ का कहना है कि अपने को सत्ता पद लालच से दूर दिखने के लिए प्राचीन ऋषि मुनियों जैसा वे दाढ़ी बढ़ाकर अपना व्यवहार कर रहे हैं। इस तरह अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में भी विभिन्न तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। मुझे तो पाकिस्तान के ज्योतिष पर ज़्यादा विश्वास है, जिसका यह कहना है कि MODI कलिक अवतार है और अखंड भारत का सपना पूरा होगा। अगर सचमुच में ही भारत के अखंड भारत बनने का सपना पूरा होता है, भारत अपने स्वर्णिम काल को प्राप्त करता है और विश्व गुरु का पद प्रतिष्ठा को प्राप्त करता है, तो इसमें कोई बुराई नहीं। आज के लिए बस इतना ही। आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।